कॉंग्रेस के राश्ट्रिय नेता राहुल गांधी आज तेलंगाना दौरे पर थे। राहुल ने नर्सापूर मेडक में एक चुनावी रैली को संबोधित करते हुए बड़ी घोशना कर दी उन्होंने युवाओं को एक साल की नौकरी और एक लाख रुपए देने का वाद हैं। उन्हें एक साल की नौकरी, बहतरीन ट्रेनिंग और एक साल में एक लाख रुपए उनके बैंक अकाउंट में दिये जाएंगे। जब विपक्षी गठ बंधन इंडियन National Developmental Inclusive Alliance अपनी सरकार बना लेगा, तो वह उन्हें 15 अगस्ट तक 30 लाख नौकरियां देने का काम शुरू कर देगी। गांधी ने कहा, देश के युवाओं, चार जून को इंडिया की सरकार बनने जा रही है, और हमारी गारंटी है कि 15 अगस्ट तक हम 30 लाख रिक्ट सरकारी पदों पर भरती का काम शुरू कर देंगे। गांधी ने अपने वीडियो संदेश में कहा, हम भारती भरोसा योजना ला रही हैं। हुए कि भगवा पार्टी सम्विधान बदलना चाहती है, उन्होंने कहा कि कोई ताकत ऐसा नहीं कर सकती। गिरिजन लुकानी बंडी, आदिवासी लुकानी बंडी, मैनार्टी लुकानी बंडी, सामान्य लुकानी बंडी, वी लंदरू देशन लो यंतस सैत्म उन्ना और वनेटेटवन्टी विशेयों, वाले कि तली आली, वाले शेक्ते मिटो यी देशन लो बाले कि तली आली। और जाती जन्गर्ना के बाद करांतिकारी राजनेती शुरू होगी हिंदुस्तान की राजनेती हमेशा के लिए बदल जाएगी क्योंकि एक गहरा सच हम सब के सामने दिखने लगेगा दो तीन प्रतिशत लोग हिंदुस्तान को चलाते हैं सारी की सारी संस्ताइ उनके हाथ में हैं सारी की सारी कमपणियां उनके हाथ में हैं सरकार उनके हाथ में जाती जनगर्ना से पता लग जाएगा इसकी सक्चाई सारे हिंदुस्तान को पचा लग जाएगा। के काम किया। दस साल हिंदुस्तान के एरपोर्ट, पोर्ट, इंफ्रस्ट्रक्चर, डिफेंस इंडस्ट्री, सारी की सारी नरेंद्र मोधी जी ने अधानी को दी।